दोस्तों हमें भूल के भी नाइट्रिक एसिड और आइसो प्रोपाइल एलकॉल की रियेक्शन नहीं करानी चाहिए ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं आपको यह एक्सपेरिमेंट देखने के बाद पता चलेगा हम आलम है तरह बाप को मत सिखा चल तो चलिए करते आज के अपने इस एक्सपेरिमेंट को आप एक्सपेरिमेंट अपने घर पे मत करिएगा यह वीडियो सिफ एजुकेशनल परपस के लिए है दोस्तों जो एक बीकर है इसके अंदर नाइट्रिक एसिड है और इस टेस्टूब में मैंने अपना आइसो प्रोपाइल एलकॉल डाल रखा है अब इसको करता हूँ और देखिएगा दोस्तों देखिया आपने रियक्शन कितनी इंस्टेंट हुद यह इसमें एक एस फॉर्मेशन हुई है मैं इसलिए आपको मना कर रहा था कि आप इनको कभी भी बूल के भी मिक्स मत करना बाकी डिटेल्स के लिए आप डिस्क्रिप् किसी नई वीडियो में किसी नई एक्सपरिमेंट के साथ